हम लोग जब रात में ओफिस का कोई काम करते हैं हमारा PC और लैपटोप में जब हम ओफिस पैकेज में काम करते हैं तो उसका जो कलर्फुल लाइटिंग होता है उसकी बज़े से हमारा आखों में बहुत तक्लिप आता है laptop का light से हमारा eye damage हो भी सकता है और हमारा brain में इसका effect भी बहुत ज़्यादा पड़ता है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप लोग Microsoft का office package में dark theme को enable कर सकते हो तो ये enable करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि dark theme आपको Microsoft office word, excel, powerpoint सब के लिए अलग अलग तरीके से dark theme को enable करने की कोई जरुवत नहीं अगर आप word में dark theme को enable कर देते हो तो powerpoint, excel और access में automatically dark theme enable हो जाएगा तो आएए देख लेते हैं कैसे office package का कोई भी software और apps में हम लोग dark theme को enable कर सकते हैं उसके लिए सबसे पहले आप लोग word को open कर लिजे जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैं इधर word को open कर चुका हूँ उसके बाद आप लोग left side जो उपर file का option है उसमें आप लोग click कर दीजे उसके बाद सबसे नीचे options दिखाएगा left side नीचे आप लोग options में click किजे click करने के बाद general के अंडर आपको इधर दीख जाएगा एक office theme कहेके इस office themes के अंडर colorful है इधर आप लोग right side जो arrow है इस arrow में click करके इसको black कर दीजे black करके right side नीचे इदर जो okay है इसमें click कर दीजे तो एक करने से आप देख सकते हो एक dark theme इनेबल हो चुका है अब dark theme से colorful theme में जाना चाते हो तो क्या करना है आपको वही process को repeat करना है मैं आपको देखा देता हूँ उसके लिए आपको सबसे पहले options में जाना है उसके बाद general के calendar इधर आप देख सकते हो office theme के एक लिखा है इधर आप ब्लाग theme है इसलिए ब्लाग लिखा है आप इधर right में click करके इसको colorful रखके okay कर दीजे अगर आपको वीडियो अच्छा लगा ये tips helpful लगा तो वीडियो को like कर दीजे more tech जो आपके लिए इतना मैनत करता है इसलिए content family का एक हिस्सा बनना तो चैनल को सब्सक्राइब करके support कर सकते हो आप और ऐसे latest update पा सकते हो